सबी सम्मानित दर्शको नमस्कार स्वागत है आपका मई माह के राशिफल के इसकारिक्रम में आज हमारी चल्चा का भी सह रहेगा कि तुला राशी का मई माह कैसा वेतीत होगा इस पर आज हम प्रकाश डालेंगे साथ ही मई माह को किस प्रकार से और प्रभावी बनाया जाए माई माह में तुला राशी के जातक क्या ऐसा दिव्य प्रयोग करें कि ये पूरा माह उनके लिए भाग्यवर्धक रहे और तमाम उन्नती के मार्क प्रशस्त करें तो तुला राशी के जातकों के लिए कौन-कौन सा दिन अनुकूल रहेगा कौन कौन सा दिन प्रतिकूल रहेगा इस पर भी प्रिकास जालेंगे आप लोग अपने मोबाइल में वो डेटो के रिमाइंडर सेट करके एलर्ट रह सकते हैं साथ ही तुला राशी के जात को आप लोगों के लिए आवस्या कुपाय बताते चलेंगे माइ कैसा जाएगा पताते हैं तो देखिए तुला राशी के जात को एक से एक तारीक को दो तारीक को आपको भागे उन्नती के औसर प्राप्त होंगे आपका जो लोग बिरोध करते आएं हैं वो बिरोध समाप्त होता हुआ दिख रहा है दान धर्म आपके अंदर की इच्छा बढ़ेगी दान करने की धार्मिक काजों में आपकी रुची बढ़ेगी आपके घर में कोई मांगली कुच्सों का आयोजन वगेरा हो सकता है तीन माई से च्छे माई तक सभी प्रकार आपको यहां पर हानी होती हुई दिख रहा है तो 3-6 तारीड तक बिशेष आपको सावधान रहने की यहां पर सितारे सला दे रहे हैं आपके इंकम में आयं में कहीं न कहीं से गिरावट आएगी आर्थिक स्थिति थोड़ी सी कठ लेकिन इतनी भी खराब नहीं होगी, दामपत्य जीवन में बाद विवाद आता हुआ दिख रहा है, हलाकि सूर यहां पर उच्च के बैठे हुए हैं, लेकिन फिर भी केतु की जो है थर्ड हाउस में इस समय गोचर कर रहे हैं, यह कहीं न कहीं दामपत्य जीवन में आपके विवाद पैदा करेगी, पारिवारिक सदस्यों तथा मित्रों के साथ मन मुटाव तथा बैचारिक मतभेद रहेंगे, पुरसासन से भय रहेगा, आप कुछ हो सकता है अंदर से आप किसी चीज को ले करके बड़े आशंकित हो, बहुत जादा भय आपके अंदर रहे, आप साथ मई से आपको कार्यों में सफलता मिलेगी, स्वाक्त में सुधार होगा, यदि कोई आप लोन चुकाना चाहते हैं, तो इस बीच आप लोन चुकाते हुए दिख रहे हैं, कोई दुरघटना आपके साथ यदि होने वाली होगी, तो सता उसमें आपका बचा हो जाएगा लेकिन 8-14 माई के बीच आपको कोई ना कोई हो सकता है कि वारेल इंफेक्शन वगरा हो जाए तो इससे आपको बचके रहना रहेगा, वहीं पर बताना चाहेंगे कि कारिस्थल अत्वा कारभार में आपके परिवर्तन होने का भी ये माह कुछ योग दिखा रहा है, आर्थ साथी के साथ घुमने फिरने के लिए बाहर जा सकते हैं, वहीं आपकी संतान जो है, चुकि शनी की दिसरी द्रिष्टी आपके पंचम भाव पर पढ़ लाई है, तो संतान पच्छे से कोई गुड न्यूज आपको मिलेगी, उच्छी सिच्छा के लिए यदि आपकी संतान ने बाहर के लिए अपलाई किया है, तो वह बिदेश वगेरा में जा करके दूर की सिच्छा ले सकते हैं, आपका जो हो सकता है, आपके उपर इसमा कोई अपमान लग जाए या कोई लांचन लग जाए तो इसके लिए भी आपको तयार रहना होगा, विशेश कर आपको महि भुत इस्थापित करते हुए दिखेंगे, रोगों से छुटकारा मिलेगा, सासन प्रसासन का सहयोग प्राप्स होता हुआ दिख रहा है, दामपत्य जीवन का सुख आपको उत्तम मिलेगा इस बीद, लेकिन आपको अपने खर्चों पर नियंतर करने की हाँ पर सितारे सला दे रहे हैं, 18 माई से मास के अंतर तक संतान सुख कुछ बाधित होता हुआ दिख रहा है, संतान के दाइत्यों की पूर्ती में कुछ बाधा आएगी, मन में चिंता आपकी बढ़ेगी, कार्यों में असफलता से कुछ आपका मन खिन रहेगा, विरोधी मुखर होंगे, आर् खान पान बिगड़ेगा, स्वाफ बिगड़ेगा, तो देखे दर्शे को कुछ दिन तो आपके लिए बहुत अच्छे हैं, लेकिन कुछ दिन बहुत ज़्यादा प्रतिकूल है, इनसे बचके रहना है, आपके लिए अनुपूल जो दिवस रहेगा इस माह, एक तारीक, प 25 तारीक, 29 तारीक, 30 तारीक, इन दिवस में आपको बहुत ज़्यादा इलट रहने की आवशकता है, यदि आप चैतन नहीं हुए, तो फिर बिरोधी आपर परसपर हावी होंगे, तो आप लोग इस डेट को रेड पेंसे बिल्कूल नोट कर लीजिएगा, इस माह के लिए आपके लिए जो शुब कलर रहेंगे, वाइट कलर, पिंक कलर, ग्रे कलर, सिल्की सिल्वर कलर, इसकाई ब्लू कलर, ब्राउन कलर, ये कलर आपके लिए शुब रहेगा, जिन कलर को रवाइट करना है, आप रेड कलर को बिल्कूल रवाइट कर दीजिएगा, आप ब्लै कलर को बिल्कुल एवाइट करिएगा इवेन आप ग्रीन कलर को भी बहुत ज्यादा जो है यूज मेनला है इनको एवाइट करते हुए चले चलिए दर्शको अब हम आते हैं उपाय पर किस मा को आखिर में आप सुब कैसे बनाए आप कहेंगे कि पंडित जी परशानी तो बता दी अब इसका रासता भी निखलने का रासता भी जो है तो देखे दर्शको यह जो हम आपको उपाय रहे हैं इए गरह के गोचर के हिजाप से बता रहे हैं वास्तों में आपके जीवन में क्या चल रहाय है यह आपकी चन्म कुन्डली देखने के बाद ही पता चलेगा तो आप आप अपनी कुंडली का बिश्लेशर करवा सकते हैं क्योंकि आपके कुंडली में द्रहों की स्थिती भिन्न भिन्न होगी एक बात और बताना चाहेंगे सुमवार वाले दिन चावल ले लिजिएगा और दूद ले लिजिएगा ये भगवान शिवजी पर आपको चाहाना रहेगा और रुद्राष्टक के पार्ट से चाहाना रहेगा रुद्राष्टक के पार्ट के आप लोग गूगल कर आपको करना क्या है अच्छा के दिन श्री सूक्त का पाठ करना रहेंगा पहली बात दूसरी बात यहां पर बताना याप श्री उक्त के पाठ से बिल्वपत्र और देशी घी, एक क्वी रिचा जैसे पढ़ियेगा तो एक बिलपत लीजिए गा उसको देसी घी में डिप करिएगा और अच्छा प्रयोग हो सकता है यह आप अपनी कुंड़ी का बिटलेश्टर करवाएं दूसरा अच्छा तिर्तिया के दिन आपको करना क्या रहेगा एक वाइट कपड़े में जी हैं सफेद कपड़े में आप इलाइची और एक उसमें आप एक अच्छी नारियल रखती चीएगा इन सब को लक्ष्मी पूजन में अपने रखिएगा पोटली बांद के लक्ष्मी पूजन कैसे है तो वह भी हमारी चैनल पे है आप लोग जा करके प्लेलिस्ट में देख सकते है या आप यूट्य को कैसा लगा हमारा ये तुला राशी का कारीक्रम आपको कमेंट के माध्यम से बताइए अभी तक यदि आप नए है तो उम्मीत करते हैं कि आपने इस चैनल को सब्स्राइब कर लिया होगा बगल में जो घंटी बनी है बेल आइकन बना है इसको अभी तक आप लोगों ने दबा दिया होगा दर के को हमारे